नमस्कार, स्वागत है आप सभी का The Bihar Top में। मेरा नाम उदित तारन है। Karakat Loksabha, Upendra Kushwaha लड़ रहे हैं, पूर्व में सांसद भी रहे हैं, 2019 में भी जीत के करीब पहुंचे थे लेकिन हार गए। महाबली सिंह वहां से सांसद बने। काराकाट में सब कुछ सही चल रहा था कल शाम तक, जब तक pawan singh ने यह ऐलान नहीं कर दिया कि वो काराकाट से लोकसभा चुनाव लड़ेंगे। क्यों चुनाव लड़ रहे हैं pawan singh काराकाट से, ये भी एक चर्चा का विषय है। देखिए, आपको याद होगा कि आसनसोल से बीजेपी ने उन्हें टिकट दे दिया था, लेकिन फिर उन्होंने खुद टिकट वापस कर दिया। अब उन्होंने खुद वापस किया या बीजेपी उनसे वापस करवाई, ये तो pawan singh को पता होगा, लेकिन इतना पक्का है कि कल जैसे ही आसनसोल से बीजेपी प्रत्याशी का नाम घोषित हुआ, pawan singh ने ऐलान कर दिया कि उन्होंने अपनी मां को वादा किया था कि वो चुनाव लड़ेंगे और वो अब चुनाव लड़ेंगे और लड़ रहे हैं Karakat Loksabha सीट से। इसके पहले बाबुल सुप्रियो के ऊपर भी, चूंकि बाबुल सुप्रियो ने ही यह मुद्दा उठाया था pawan singh की अश्लीलता को लेकर, बंगाली महिलाओं को लेकर, जिसके चलते pawan singh का वहां से टिकट कटा। अब देखिए, काराकाट पर हम चर्चा करेंगे। काराकाट में pawan singh के उतरने से मुश्किलें किसके लिए बढ़ रही हैं, किस नेता के लिए आफत पैदा करेंगे pawan singh? क्या वो महागठबंधन के प्रत्याशी राजा राम सिंह कुशवाहा होंगे या फिर Upendra Kushwaha होंगे? यही हमारा चर्चा का विषय होगा। जातीय समीकरण को पहले समझना होगा कि काराकाट का जातीय समीकरण है क्या, और उसके बाद हम इस बात को समझ पाएंगे कि काराकाट में pawan singh के लड़ने से किसे नफा और किसे नुकसान होगा। सबसे पहले काराकाट में अगर हम बात करें जातियों की गोलबंदी की कि किस जाति के कितने वोटर हैं, तो देखिए सर्वाधिक यहां पर यादव वोटर हैं, मतलब यादव बाहुल्य इलाका है काराकाट। और बिहार का कोई भी लोकसभा हो वहां सबसे अधिक यादव ही मिलते हैं। जमुई जो कि रिजर्व सीट है वहां भी सबसे अधिक यादव है, तो यादव वहां पर 3 लाख से अधिक हैं। कोयरी कुर्मी की बात की जाए कुशवाहा और कुर्मी का, तो ये लगभग 2.5 लाख के आसपास है। मुस्लिम वोटर 1.5 लाख है। राजपूत वोटर, सब देखिए राजपूत वोटर पे हमें खास फोकस करना होगा क्योंकि वहां से जो दो प्रत्याशी हैं एनडीए के और महागठबंधन के, दोनों कुशवाहा हैं। तो राजपूत किसे वोट देगा? राजपूत हालांकि देता Upendra Kushwaha को, लेकिन अब pawan singh बीच में आ गया है, pawan singh ऑप्शन है, तो 2 लाख के आसपास राजपूत वोटर्स हैं Karakat Loksabha में। इसके अलावा वैश्य मतदाता भी 2 लाख हैं, ब्राह्मण 75,000 हैं और भूमिहार समाज के भी 50,000 के करीब मतदाता हैं। अब देखिए, आपको याद होगा पिछले चुनाव में महाबली सिंह और Upendra Kushwaha दोनों कुशवाहा जाति के हैं। इन्हें हर चुनाव में कुर्मी और कुशवाहा वोटर्स के साथ तो मिला ही, लेकिन सवर्ण और ओबीसी समुदायों के मतदाताओं ने भी इनके पक्ष में वोट किया। तो अब समझिए कि 3 लाख यादव, इसमें आप 1.5 लाख मुसलमानों को जोड़ दीजिए करीब करीब, तो ये हो जाता है 4.5 लाख। ये एक मुश्त वोट जो है वो माना जाता है कि उस लोकसभा में महागठबंधन समर्थित प्रत्याशी को मिलेगा। बीजेपी के लिए प्लस पॉइंट क्या था? देखिए, 1.5 लाख कोयरी कुर्मी वोटर हैं, 1.5 लाख।
चूंकि राजा राम सिंह खुद कुशवाहा है तो ये तय है कि कुछ कुशवाहा वोट उनको जाएगा ही जाएगा। अगर 25-30% भी चला गया या उससे ज़्यादा चला गया, चूंकि कुशवाहा Politics आरजेडी कर भी रही है, अभय कुशवाहा को दिया गया औरंगाबाद में, श्रवण कुशवाहा को दिया गया नवादा में, तो अगर 50% कोयरी कुर्मी वोट अगर टूट जाए Karakat Loksabha में और राजपूत वोट अगर pawan singh काट कर ले जाए अपने साथ, चूंकि देखिए राजपूत जाति का ये एक गुण भी होता है, मैंने कई बार इसे कैमरे पर कहा है कि वो पार्टी से पहले अपने प्रत्याशी को देखते हैं कि उनकी जाति का कोई नेता लड़ रहा है कि नहीं लड़ रहा है। हालांकि नेता नहीं है pawan singh, लेकिन pawan singh लड़ तो जरूर रहे हैं। लेकिन इस बीच एक और बात है कि बिहार का इतिहास रहा है कि यहाँ का कोई भी लोक गायक आज तक निर्दलीय लड़कर चुनाव नहीं जीता है। जीतेंगे तो pawan singh भी नहीं, कोई गुणागणित उनके पक्ष में बैठ नहीं रहा है। बावजूद इसके जो 2 लाख राजपूत वोटर्स हैं जो इंटैक्ट होकर एनडीए को वोट करते रहे हैं, वो छिटक जाएंगे। अगर 25% भी छटकेंगे तो 50,000 वोट जाएगा pawan singh को, 50% छटक गए तो Upendra Kushwaha की हार लगभग तय हो जाएगी। राजपूत, भूमिहार और ब्राह्मण, हालांकि भूमिहार और ब्राह्मण की संख्या कम है, वो तो मिल जाएगा Upendra Kushwaha को एनडीए के सिंबल के चलते, बीजेपी के साथ होने के चलते। लेकिन जो राजपूत वोटर्स हैं और वो डिसिसिव वोटर हैं, सर्वाधिक वोट उस इलाके में यादवों का है और दूसरा जो बड़ा तबका है वो राजपूत वोटर। देखिए काराकाट अगर आप जाइएगा तो दिनारा से जो सटा हुआ इलाका है, जो विक्रमगंज का इलाका है, बिदुपुर चले जाइए, नासरीगंज चले जाइए, ये पूरा इलाका राजपूतों का माना जाता है। साथ में कोयरी और कुशवाहा वोटर भी वहाँ आपको अच्छे खासे मिलेंगे। तो जातीय समीकरण से अगर हम समझें तो pawan singh के उतरने से Upendra Kushwaha की हालत खराब हो सकती है, हार भी सकते हैं। सिर्फ हालत खराब होने की बात नहीं है, जीत हार में भी निर्णायक भूमिका जो है वो pawan singh निभा सकते हैं। अब देखिए pawan singh के पीछे की भी राजनीति समझिए। pawan singh अगर चाहते तो आरा से भी चुनाव लड़ सकते थे, pawan singh अगर चाहते तो सासाराम से भी चुनाव लड़ सकते थे, pawan singh अगर चाहते तो महाराजगंज से भी चुनाव लड़ सकते थे। लेकिन सासाराम तो नहीं लड़ सकते हैं, माफ कीजिएगा, रिजर्व सीट है, लेकिन महाराजगंज से, छपरा से चुनाव लड़ सकते थे जो राजपूतों का सीट माना जाता है। लेकिन काराकाट ही क्यों? क्योंकि pawan singh को पता है कि बीजेपी से पंगा लेना उन्हें भविष्य के लिए भारी पड़ सकता है। हो सकता है कि भविष्य में फिर उन्हें बीजेपी मौका दे, तो बीजेपी से सीधे तौर से पंगा लेना pawan singh को भारी पड़ सकता है। इसका गुणागणित pawan singh ने बैठा लिया, लेकिन चुनाव तो उनको लड़ना ही है। तो आरा से सटा हुआ सीट है काराकाट, तो काराकाट से pawan singh ने तय किया कि वो चुनाव लड़ेंगे और अगर वो चुनाव लड़े, जो कि लगभग तय है चूंकि निर्दलीय हैं तो अब लड़ेंगे ही, तो Upendra Kushwaha का गेम खराब कर सकते हैं। क्या होगा, कैसा समीकरण सधेगा, कितने राजपूत इन्फ्लुएंस होंगे pawan singh से, इस पर भी निर्भर करेगा वहां का वोटिंग पैटर्न। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।